बिग बॉस सेरा में शहिनास गिल के थपड मारने से आखिर कर क्यों नराज नहीं हुए थे सिद्धाख शुकला फाइले दोस्तो हो गया है कुलासा तो चलिए जानते हैं हेलो गाइस में हुजोती और आप देख रहे हैं बिग हेडलाइन्स दोस्तो बिग बॉस सेरा का सफर काफी शानदार रहा है शो में रूटना मनाना प्यार लड़ाई रूमैंस की रोलर कोस्टर राइट दिखने को मिली है शो में साथ ये सबसे ज़्यादा जिसे पसंद किया गया है तो वो थे सिद्धाशुकला और शेहनास गिल सिद्धाश की जोड़ी को हर किश ने दिल से चाहा है दोनों की जोड़ी लोगों को बहुत पसंद आई है शोशल मीडिया पर तो हैश्टाग सिद्धाश भी ट्रेंड करने लगा था वेल दोस्तों आपको बिता दी कि दोनों की नाच्रल केमिस्टर ने तो लोगों का दिल जीत लिया था इस दोरान एक वक्त तो ऐसा भी था जब उनके भी जगड़ा हो गया था एक बाद तो शेहनास ने उन्हें लगा था थपड भी मार दिये थे लेकिन सिध्धा शुकला शेहनास से नाराज बिलकुल भी नहीं हुए वो बहुत चिल्ड परसंत है अब सिध्धा शुकला ने इसका जवाब दे दिया है उन्होंने खुलासा कर दिया है तो बहुत ही सिम्पल सी बात होती है इसका इतना ज़ादा दिल पर लेरी वाली बात इसमें कोई है नहीं विल दोस्तों आपको बता दे कि पूरे मामले के बार में तो चलिए मैं आपको बताती हूँ कि क्या था पूरा मामला बता दे कि शो में ये इंसिदेंट तब हुआ था जब सिद्धा शुकला उन्हें जिलिस कहे कर चिड़ा रहे थे और बोल रहे थे कि माहिरा शर्मा इस घर में सबसे क्लियर है इसके बाद शैनास गिल काफी अपसेट हो गए थे सिद्धा शुकला से और अपने आपको मानने लगी थी तब इस अभी घरवाले उन्हें चुप कराने के लिए वहा गया थे और उन्हें रूम में लाया गया था तब सिद्धा शुकला उन्हें समझा ही रहते तब इस शैनास गिलने उन्हें थपड मार दिये थे यहाँ था कि उन्हें चपल से भी मारा था लेकिन बाद में सब ठीक हो गया था लेकिन इस सबकी बाद सिद्धात ने फाइनली बोल दिया है कि यह सबसे वो बिल्कुल भी नराज नीत और यह सबसे उनको बिल्कुल भी फरक नहीं पड़ता है दोस्तो इसको ठेकर क्या है आपकी राही कमेंट करके जरूर बताएं